Hello friends, welcome to DCB biology. Myself Ashwini Jain Kaur और हम देख रहे हैं 10th CBSE board का fifth chapter that is the life processes. In previous video tutorial हमने डिस्कस किया about the life, about the living thing and non living thing. उसी के साथ साथ हमने ह्यूमन बॉडी में कितने सिस्टम्स होते हैं और उसे कैसे याद किया जाए इसको भी समझ कर लिया। इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम इस सवाल का जवाब ढूंढने वाले हैं कि एक्चुअली में लाइफ प्रोसेस होती क्या है और वो इतनी ज़रूरी क्यों है। तो देखो, जैसे हमें पता है what is the life, it is a span between the birth and death. But जीवन जन्म से लेके मृत्यु तक का जो समय बीत रहा है उस समय में हमारे बॉडी को, लिविंग थिंग को मेंटेन रखना भी ज़रूरी है। हमारे बॉडी में वेरियस काइंड ऑफ प्रोसेसेस चलती रहती है और वो प्रोसेसेस चाहे हम कुछ काम कर रहे हो या ना कर रहे हो, विलिंगली हम सोए हुए हो, रेस्ट कर रहे हो या कुछ पर्टिकुलर काम कर रहे हो, जैसे आप अभी वीडियो देख रहे हो, मैं पढ़ा रही हूँ, ये काम हम चाहे करें या ना करें, फिर भी सर्टन लाइफ प्रोसेसेस या सर्टन प्रोसेसेस हमारे बॉडी में रन होती रहती है ताकि वो हमारे जीवन को मेंटेन रख सके, राइट। और ऐसे ही प्रोसीजर को हम लाइफ प्रोसेसेस कहते हैं। ऐसे ही प्रोसेसेस जो होती है वो हमें सस्टेन करने के लिए, जिंदा रखने के लिए इम्पॉर्टेंट है। जैसे कि मान लो किसी पर्सन की डेथ हो जाए तो उसके डेड बॉडी में किसी भी तरीके की प्रोसेस रन नहीं करती, राइट। इसका मतलब जब तक वो जीवित था तब तक वो प्रोसेसेस चल रही है, जब वो मर गया इसका मतलब वो प्रोसेसेस होना बंद हो गई। इसीलिए इन्हें लाइफ प्रोसेसेस कहा जाता है, जो किस चीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है, for the maintenance, maintenance of the what, maintenance of our self, maintenance of our life. हमारे लाइफ को मेंटेन रखने के लिए, प्रॉपर रूटीन में चलाने के लिए जो प्रोसेसेस लगती है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं लाइफ प्रोसेसेस। अब ये प्रोसेसेस कौन सी होगी और कैसी होगी ये थोड़ा सा जान के लेते हैं। मान लेते हैं कि आ, हमारी बॉडी में बहुत सारे काम चल रहे हैं और हमें पता है कि हमारे यूनिवर्स में भी कहीं पे भी काम करने के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। What is energy? Energy की डेफिनेशन है एबिलिटी टू डू वर्क. काम करने के लिए लगने वाली पावर, काम करने के लिए लगने वाली क्षमता, उसी को हम एनर्जी कहते हैं। अब सारी एनर्जी हमारे बॉडी के अंदर खुद से तो सिंथेसाइज नहीं होगी, तो इसलिए हमें न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है, हमें फूड की ज़रूरत पड़ती है, राइट। अब अलग-अलग ऑर्गेनिज्म अलग-अलग तरीके से फूड कंज्यूम करता है, जैसे कि plants through the soil, fertile soil के थ्रू एलिमेंट्स लेता है और उससे फोटोसिंथेसिस करके अपना फूड खुद बनाता है। बट एनिमल्स जैसे कि हम, हम फूड खाते हैं, कंज्यूम करते हैं, हमारी सिस्टम उसे डाइजेस्ट करती है, उसमें के न्यूट्रिएंट को लेती है और स्प्रेड करती है, बराबर। इसका मतलब there must be a mode for a nutrition.
हमारे पास ऐसा कोई तरीका होना चाहिए, ऐसा कोई प्रोसीजर होना चाहिए जिसके थ्रू हम फूड के थ्रू या प्लांट्स में रूट्स के थ्रू न्यूट्रिशन को लिया जाए और उसको यूटिलाइज किया जाए to make the body as well as to make the energy, right. तो चलो मान लिया कि मोड ऑफ न्यूट्रिशन ये एक प्रोसेस हो गई, एक लाइफ प्रोसेस हो गई। Once we have a food, हम जब खाना खाते हैं तो वो खाना हमारे स्टमक तक जाता है और फिर डाइजेस्ट होता है। डाइजेस्ट होता है मतलब कॉम्प्लेक्स फॉर्म से सिंपल फॉर्म में आता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट है एनर्जी की, जिस फॉर्म में रिक्वायरमेंट है वही फॉर्म हमको अवेलेबल हो ये ज़रूरी नहीं, क्योंकि बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है। 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीशीज अभी तक हमने डिस्कवर किए ऑन द अर्थ, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, राइट। अब अलग-अलग तरीके के ऑर्गेनिज्म है, उनकी अलग-अलग डिमांड हो सकती, बट बेसिक डिमांड उनकी होती है कार्बन सोर्सेज की। वाई? क्योंकि हमारे बॉडी में ज़्यादा करके मॉलिक्यूल्स जो है वो कार्बन बेस्ड होते हैं, बट कार्बन के अलग-अलग फॉर्म हमारे बॉडी में आ सकते हैं वाया फूड। तो इस वजह से फूड को कंज्यूम करने के बाद उसको डाइजेस्ट करके उस पर्टिकुलर फॉर्म में लाना ज़रूरी है जिस फॉर्म में हमारी बॉडी यूटिलाइज कर रही है। इसको समझने के लिए एक बेसिक एग्जांपल हम ले सकते हैं कि जैसे कोई पर्सन फॉरेन बेस्ड कंपनी में काम कर रहा है और उसकी सैलरी डॉलर में हो रही है, बट इंडिया में डॉलर्स नहीं चलेंगे। अगर वो डॉलर लेके किसी सब्जी वेंडर के पास जाए और उसको बोले कि ये एक डॉलर ले ले और मुझे एक किलो टमाटो दे दे, तो वो नहीं लेगा, क्योंकि इंडिया में रुपीज़ एज अ करेंसी चलता है। तो इसका मतलब वो डॉलर उसके लिए यूजलेस हो गया क्या? नहीं, there is a system. Airport पर या बैंक में जाकर वो मनी एक्सचेंज कर सकता है, करेंसी एक्सचेंज कर सकता है, वो डॉलर का कन्वर्जन रुपीज़ में कर सकता है। तो ये जो प्रोसेस है जिसमें वो डॉलर का कन्वर्जन रुपीज़ में कर रहा है, तब वो रुपीज़ को यूटिलाइज कर सकता है जैसे उसे करना है, जब उसे करना है और जहाँ उसे करना है, वैसे ही इन इंडिया। वैसे ही अलग-अलग फॉर्म के मटेरियल, अलग-अलग फॉर्म के न्यूट्रिएंट जब हमारे बॉडी में जाते हैं तो उसको कन्वर्ट किया जाता है ऐसे फॉर्म में जो हमारे बॉडी की रिक्वायरमेंट है, राइट। और इसके लिए हमें करना पड़ता है डाइजेशन। तो digestion system is there, right. अब डाइजेशन हो जाने के बाद न्यूट्रिएंट तो मिल गए, बट उस न्यूट्रिएंट को अलग-अलग अलग-अलग बॉडी पार्ट पे भेजाना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम बात करें बैक्टीरिया की तो वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, एक ही सेल है, डायरेक्टली वो इन्वायरमेंट के साथ कांटेक्ट में आते हैं, तो सिंपल डिफ्यूजन से वो मटेरियल ले भी सकते हैं और मटेरियल दे भी सकते हैं। बट बात जब मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स की आती है तो सारे के सारे सेल इन्वायरमेंट के डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आते। ऐसे समय पे न्यूट्रिएंट का उनके तरफ ले जाने के लिए कोई ना कोई एक प्रोसीजर, कोई ना कोई एक सिस्टम होना ज़रूरी है। तो ये किया जा सकता है वाया ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन क्या करेगा? ट्रांसपोर्टेशन जो भी न्यूट्रिएंट मटेरियल फूड के फॉर्म में, फूड के थ्रू हमारे बॉडी ने बनाए हैं, डाइजेस्ट किए हैं, या फिर प्लांट्स में एलिमेंट्स का इस्तेमाल करके सेल ने जो भी फूड बनाया है, जो भी मटेरियल बनाया है, जो उनको यूटिलाइज करना है, वो हर एक सेल के पास पहुंचाया जाएगा, राइट। तो वो किसके थ्रू किया जाएगा? ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू किया जाएगा। अब ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू न्यूट्रिएंट्स तो मिल गए, बट एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए ऑक्सीजन की भी ज़रूरत होती है। बहुत सारे स्पीशीज ये एरोबिक है, मतलब उनको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है to gain the energy, to synthesize the energy. तो न्यूट्रिएंट के साथ साथ ऑक्सीजन को भी ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा। अब दोनों का फॉर्म एक तो है नहीं, तो अलग-अलग सिस्टम हो सकती है फॉर द ट्रांसपोर्टेशन। तो फूड ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है और रेस्पिरेशन भी हो रहा है, जिसके थ्रू गैसेस का एक्सचेंज होने वाला है, राइट। अब रेस्पिरेशन हो गया, डाइजेशन हो गया, या फिर ट्रांसपोर्टेशन भी हो गया, मटेरियल को सब जगह भेजा भी गया और सेल को जो चाहिए वो सारी चीज़ें मिल गई और उन्होंने अपना काम करना स्टार्ट कर दिया या कंटिन्यूसली वो काम कर ही रहे। बट हमें ये पता है that every process end with certain by products, मतलब एक मेन प्रोडक्ट तो बनता है बट उसके साथ साथ बाय प्रोडक्ट्स भी बन सकते हैं। अब वो बाय प्रोडक्ट हमारे बॉडी के लिए, हमारे सेल के लिए वेस्ट है, तो ऐसे वेस्ट मटेरियल को बॉडी के बाहर निकालना भी बहुत ज़रूरी है। सो, इसलिए एक्सक्रीशन सिस्टम लगेगी, जो क्या करेगी, एक्सक्रीशन करेगी किसका, वेस्ट मटेरियल का, from the body to the और इन दी एनवायरनमेंट और आउटसाइड द बॉडी। इसका मतलब ट्रांसपोर्टेशन में सिर्फ न्यूट्रिएंट को भेजा नहीं जाएगा, तो रिटर्न में वेस्ट मटेरियल को भी गैदर किया जाएगा और फिर उसको बॉडी के बाहर निकालने की प्रोसीजर की जाएगी। अब यहाँ पे आप एक चीज़ समझ कर लो, सारे एनिमल सिमिलर नहीं है, एग्जैक्टली सेम नहीं होते। सो ह्यूमन में एक्सक्रीशन की सिस्टम अलग हो सकती है, तो प्लांट्स में एक्सक्रीशन की सिस्टम अलग हो सकती है, but basic dynamic process of excretion ये दोनों में भी रहेगी। मतलब प्लांट में भी वेस्ट मटेरियल फॉर्म होगा और उसको भी बॉडी के बाहर निकाला जाएगा, एनिमल में भी वेस्ट मटेरियल फॉर्म होगा और उसको भी बॉडी के बाहर निकाला जाएगा। तो एक्सक्रीशन दोनों में होना है, तरीके अलग-अलग हो सकते हैं, but excretion is a life process. You are getting this. उसी के साथ साथ कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, क्योंकि हमारी बॉडी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की बॉडी कुछ ना कुछ एक सटीक काम कर रही है और वो काम करते वक्त हर सेल का, हर टिश्यू का, हर ऑर्गन का एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन चाहिए, because all the processes are interlinked with each other. वो एक दूसरे में इंटरलिंक्ड होती है। इस वजह से कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के लिए एक मेन सेंटर पॉइंट होना चाहिए जहाँ से ये सारी चीज़ें रन हो रही है। तो ऐसी जो प्रोसेसेस है, ये सारी प्रोसेसेस कहलाती है Life Processes, जो हमारे लाइफ को मेंटेन रखने के लिए ज़रूरी है। क्या करने के लिए ज़रूरी है? हमारे लाइफ को मेंटेन रखने के लिए ज़रूरी है। So I hope you understood what is the meaning of Life Processes. What is the meaning of Life Processes? Life Processes are the processes which is required to maintain the life, maintain the sustainability, sustainability of a organism. You're getting this? समझ आ गया? So the very first life process या एक important parameter जो हम पढ़ने वाले हैं वो है न्यूट्रिशन। क्या है वो? न्यूट्रिशन। सो आप मुझे बताइए what is nutrition? You can answer in comment box. आप बता सकते हो कि न्यूट्रिशन का मतलब क्या होता है अकॉर्डिंग टू यू, या फिर हम न्यूट्रिएंट्स किसे कहेंगे?
Okay बच्चों, न्यूट्रिएंट्स उनको कहा जाता है, ऐसे मॉलिक्यूल्स या ऐसे कंपाउंड्स को कहा जाता है जिसकी वजह से हमारी बॉडी या ऑर्गेनिज्म डेवलप करता है, जो रिक्वायर्ड है for a normal growth of the body. ठीक है, नॉर्मल मेंटेनेंस एंड ग्रोथ के लिए जो एलिमेंट हमें लगते हैं, जो मॉलिक्यूल्स हमें लगते हैं, उन्हें हम न्यूट्रिएंट कहते हैं। और जिसके ओवर यूज़ या अंडर यूज़ से, मतलब कमतरता से या बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम यूज़ करने की वजह से बॉडी को डिजीज़ या डिसऑर्डर हो सकते हैं, ऐसे कंपोनेंट्स को हम न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। क्या कहते हैं हम ऐसे कंपोनेंट्स को? न्यूट्रिएंट। और इन न्यूट्रिएंट को लेने का जो तरीका होता है, किस तरीके से हम न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, उसे हम मोड ऑफ न्यूट्रिशन कहते हैं। So in next video tutorial हम स्टार्ट करने वाले हैं with the very first segment of your chapter, that is nutrition. Is that clear? So अगर आपको ये वीडियो नॉलेजेबल लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप DCB biology पे न्यू हो तो बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए सब्सक्राइब करके, क्योंकि जब न्यूट्रिशन का सेगमेंट आएगा तो वो वीडियो ट्यूटोरियल का नोटिफिकेशन आपको मिलना चाहिए, राइट? तब तक के लिए बी हेल्दी, वेल्दी, पीसफुल। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो ट्यूटोरियल में। Bye bye, have a great time.